परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। परम आराध्या जगत जननी श्री श्री बड़मा के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। परम पूज्य पाद श्री श्री वरदा जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। परम पूज्य पाद श्री श्री आचार्य देव के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। ठाकुर परिवार के प्रति प्रत्येक के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। और आप सभी को भी जय गुरु। मैं बनारस से Shanta Baidya बोल रही हूँ। हम, हमारे परिवार में मैं कोई दीक्षित परिवार की लड़की नहीं हूँ, सत्संग परिवार से नहीं बिलोंग करती थी। ससुराल में आई, आने का बाद मैं मेरे ससुराल में और ठाकुर जी के अलावा और कुछ भी नहीं है, ठाकुर जी सब कुछ है। और किसी देवी देवता का अलग से जो घर में पूजा होती है वो कभी नहीं होता। पहले पहले कुछ अटपटा लगता था, फिर धीरे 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 ठाकुर जी कैसे करके हमको पकड़ पकड़ लिए। मैं कितना पकड़ी हूँ ठाकुर जी को वो मुझे पता नहीं, लेकिन ठाकुर जी मुझे प, जो अच्छे से पकड़े हैं वो मुझे समझ में आ जाता है। तो मैं उस समय की घटना बोल रही हूँ 1995 में। तब मेरी बेटी भी छोटी सी थी, तो मेरा कुछ अजीब हरकत होता है, मुझे ये चीज़ चाहिए तो अभी चाहिए, मतलब अभी करना है। तो ठीक उसी तरह मेरे हस्बैंड बैंक में नौकरी करते थे, बैंक में जब जा रहे थे मैं इनको बोली कि ऐसा है कि मैं वे, कल देवघर में ठाकुर प्रणाम करूँगी। तो ये बोले नहीं ठाकुर मैं देवघर में जाके ठाकुर प्रणाम करूँगी। तो ये बोले घर में तो रोज़ करती हो। हम बोले नहीं, कल सवेरे मुझे देवघर में ही ठाकुर प्रणाम करना है, हमें किसी भी तरह चलना है। तो ये बोले देखो इतना गर्मी है, लड़की बेटी छोटी है, फिर स्लीपर में टिकट रिजर्वेशन मिलने से परेशानी बढ़ेगी और फिर तत्काल में भी टिकट मिलना मुश्किल है उस समय। तो मैं बोले मुझे कुछ नहीं, तो बोले जनरल में, हम बोले जनरल में भी जाना है तो वो भी मैं चली जाऊंगी, लेकिन मुझे कल पहुंचना है ठाकुरबाड़ी। फिर ये दो इंतज़ार कर रहे थे, फिर लगा कि शायद ये नहीं ले जाएंगे। फिर दोपहर को बारह साढ़े बारह बजे फ़ोन किए कि जो टिकट ब्रोकर है उनसे टिकट ले ली, एजेंट, टिकट एजेंट, तो बोले कि मिल गया लेकिन स्लीपर में मिला है। तो मैं तो बहुत खुश, पैकिंग वैकिंग की, हिमगिरी स्टेशन, बनारस स्टेशन से हम लोग हिमगिरी में बैठे हैं, बैठ के जाना, वहाँ जाने का आनंद ही कुछ अलग है। देवघर में जाना मतलब बहुत अलग ही, उसका आनंद मतलब जो खुशी है, मैं सबको मैं बतला नहीं सकती हूँ, या सभी कोई रियलाइज़ करते हो अपने मन से जैसा हो। तो मैं ट्रेन में हम लोग बैठे, रात नौ बजे ट्रेन छूटी, ट्रेन चलने लगी। फिर उसका बाद बाहर हम, मुझे आदत है कि ट्रेन के ऊपर मतलब बर्थ, ऊपर के बर्थ में, अभी भी मैं जाती हूँ तो ऊपर के बर्थ में ही मैं, अगर मिला तो सबसे अच्छा है, मैं वही पसंद करती हूँ। ऊपर के बर्थ में हम लोग लेटे थे। भोर में आँख खुली तो मोकामा स्टेशन आया, तो मैं नीचे उतर गई। उतर के खिड़की में झाँक के, हम लोग औरत है तो हम लोग लेडीज़ लोगों का थोड़ा खिड़की में बाहर ताक झाँक करने का कुछ अलग ही मज़ा मिलता है, तो झाँकने लगी। फिर उसका बाद तेज ट्रेन स्टार्ट हुई, बहुत तेज जब स्टार्ट, काफ़ी स्पीड जब ट्रेन पकड़ ली, उसी समय बाहर से एक हाथ आया, मेरा कान में बड़ा बड़ा बाली था, एक बाली कान से और सॉलिड था, कान से खींच के ले लिए। मैं खड़े हो गई, कान से खून भी थोड़ा आने लगा। मैं बोली बाली ले गए ले गए, तो ये बोलने लगे ट्रेन छूट गई है, अभी कुछ नहीं होगा, बैठो। तो हम लोग ठाकुर जी को जो लेके चल रहे चलते हैं, ठाकुर जी को मानते हैं, बैठना मतलब फिर मन से मन मन में वो नाम हम लोग जब करते रहते हैं। दो तीन मिनट बाद ही दिमाग में आया, अरे वो आदमी तो पहले तो उसको बहुत भरमार गाली दे रहे थे कि मेरा कान ले का ये ले लिया ले लिया, उसका ये हो जाए वो हो जाए, मन मन में फिर इतना है। फिर उसका बाद कुछ देर बाद फिर जब नाम करने लगी दो चार मिनट बाद, फिर तब दिमाग में आया वो चलती हुई ट्रेन में वो आदमी मेरा कान से छीना, मतलब उसका तो कुछ भी हो सकता था, और उसका कुछ हुआ मतलब उसका बीवी बच्चे का तो पूरा परिवार या माँ मम्मी पापा सबका तो चला जाएगा। तब मैं ठाकुर जी के पास प्रार्थना करने लगी, ठाकुर ऐसा कीजिए कि उसको कुछ नुकसान ना हो, मेरा कान का गया गया, उसको किसी घर को उजड़ने मत दीजिए ठाकुर जी। खाली ठाकुर जी को वही बोलते जा रहे, बोलते बोलते जो भी हुआ, और ठाकुर जी से प्रार्थना कर रहे। सवेरे भी भोर में हम लोग ट्रेन में ही इष्टविधि की करके, उस समय भी मैं इष्टविधि करने के बाद भी मैं ठाकुर जी से प्रार्थना की, ठाकुर उसका कुछ नुकसान होना मत देना, किसी का घर ना उजाड़े। फिर उसका बाद हम लोग पहुँचे देवघर। तो उस समय इतना गेस्ट हाउस या इतना सत दीक्षित की संख्या नहीं थी, तो खाली खाली रहता था। कोई उत्सव के समय होने से ही जब बहुत ज़्यादा भरे, नहीं तो ऐसा जनरली खाली खाली रहता था। तो हम लोग दा हाउस के उस कॉर्नर में एक कमरा मिला था, तो वहाँ गए। वहाँ जाके नहा धोए, नहाने के बाद फिर आए, आके ठाकुर प्रणाम, बड़ो माँ प्रणाम, वरदा जी को प्रणाम किए। करने का बाद हम लोग सीधे बरदा बाड़ी गए। तो वहाँ परम पूज्यपाद दादा आचार्य देव थे उस समय। तो दादा बैठे तो बाहर से प्रणाम किए। तो फिर अंदर बुला लिए। बोले तो हमारे ससुर जी का नाम लेके बोले हरलाल दा कैसे हैं? तो ये बोलने लगे, फिर घर परिवार में सब कैसे हैं? फिर बनारस का सब हाल चाल इनसे पूछने लगे। और मेरा आदत मतलब था पहले तो बहुत ज़्यादा, मैं हमेशा मतलब सर में पल्लू रखती थी, घर में भी रखती थी। आजकल भले ही घर में ना रखूँ, लेकिन सत्संग कहीं पर भी मेरा सर से पल्लू नहीं उठता है। मेरा सर हमेशा पल्लू सर में रहता है। और फिर ठाकुर बाड़ी में गए, कोई सवाल ही नहीं उठता, सर में पल्लू देना ही देना है। फिर वहाँ मैं पल्लू देखी, लेकिन उनका ये परम पूज्यपाद दादा मेरे हस्बैंड का साथ बात कर रहे हैं। फिर उसका बाद और मेरे तरफ़ एक एक बार देख रहे हैं, अजीब उनका देखने का ये कुछ आ, लग रहा था अजीब किस्म का। तो जितना बार देख रहे तो मैं उनके तरफ़ ताक नहीं पा रही थी, मैं सर नीचे कर रही थी। फिर उसका बाद बेटी को बोली बहुत सुंदर है या कौन क्लास में पढ़ती हूँ। उसका बाद बोलते बोलते हमको बोली तुम्हारा कान तो नहीं लेके गया? तुरंत हँसते हँसते बहुत जोर से हँसते हँसते तुम्हारा कान तो लेके नहीं गया? मुझे समझ में नहीं आया है, मेरा कान से जैसा लग रहा आँख फेंकने लगा, पूरा शरीर का रुआ खड़ा हो गया कि उनको कैसे पता चला। हम मैं उस समय फ़ोन का कोई व्यवस्था नहीं था, कभी कब पीसीओ खुलेगा तब मैं घर में लैंड फ़ोन में फ़ोन करके बोलूँगी, वो भी दस बजे का बाद ही। और फिर उसका बाद कोई मतलब किसी का घर में भी नहीं गए कि गुरुदेवंदा का घर में हो, चाहे अजीत जेठा मशाई, अजीत गांगुली जेठा मशाई के घर में भी हो, कहीं पर नहीं गए और किसी से बात नहीं हुआ। कैसे उनको समझ में आया उसका मतलब तब तो ये हमें समझना है कि हमारे ठाकुर कौन है। हमारे ठाकुर ये जो आचार्य परंपरा देके गए हैं, ठाकुर जी का लीला उनके माध्यम से ही होता है और उनका दृष्टि बहुत दूर तक, हम लोग कहाँ क्या कर रहे हैं, कैसे चल रहे हैं, हर कुछ उनका नज़र से नहीं हट सकता है। तो हमें हमेशा अपना विश्वास के साथ विश्वास लेके चलना है, क्योंकि हमेशा अगर ठाकुर जी को लेके हम लोग चलते हैं वो अंतर्यामी, और तभी हम सुंदर स्वस्थ होंगे। उनका बताए हुए रास्ते पर चलते हैं तो मेरा सुंदर जीवन होगा। तो सभी को जय गुरु, सभी को ठाकुर जी से प्रार्थना करते हैं, सभी को ही सुंदर स्वस्थ रहिए और ठाकुर जी को मन प्राण से प्यार करते, ठाकुर जी का ऊपर पूरा विश्वास करके चले चले तो हम लोगों का जीवन सुंदर होगा। जय गुरु। और मैं आज पहली बार इस चैनल में बोल रही हूँ, तो आप लोग सभी कोई इसमें ला, लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय गुरु।